फ्रेंड्स, मैं रंजित GS AAJTAK में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, bpsc और बिहार के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बिहार सामान्य ज्ञान का जो सीरीज चलाया जा रहा है उसके अंतर्गत आज मैं बिहार में सिंचाई व्यवस्था और बहुद्देशीय नदी घाटी परियोजना आप लोग के समक्ष लेकर आया हूं। ये काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है, इससे हर साल प्रश्न आते ही आते हैं, इसलिए इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, इस वीडियो का आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए आप डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे GS AAJTAK के नाम से है, टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम से आप इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज बिहार में सिंचाई व्यवस्था और बहुद्देशीय नदी घाटी परियोजना के बारे में। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने बिहार में कृषि व्यवस्था के बारे में पूरे विस्तार से बताया था। अगर अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को देखिए, आपको काफ़ी लाभ मिलने वाला है। और उस वीडियो में मैंने बताया था कि बिहार का लगभग 80% जनसंख्या जो है वो कृषि पर निर्भर है और बिहार की कृषि जो है वो मानसून पर निर्भर है। ठीक है, बिहार की कृषि का जो सिंचाई व्यवस्था है वो मानसून पर निर्भर है और बिहार में कुल कृषि जो भूमि का लगभग 50% भाग पर ही सिंचाई सुविधा अब तक उपलब्ध हो पाया है। ठीक है, जितनी इरिगेट जितनी कृषि होती है, जितने भूभाग पर कृषि होती है, जैसा कि मैंने उस वीडियो में बताया था कि लगभग 60 से 80% भाग पर यहाँ कृषि होती है। जितना इसका क्षेत्रफल है बिहार का, उसके 60 से 80% भाग पर कृषि होती है। तो वैसी सिचुएशन में उसका मात्र 50% भाग ही सिंचित है, जिसको सिंचाई सुविधा उपलब्ध है। तो बिहार में सिंचाई आयोग के अनुसार, बिहार राज्य सिंचाई आयोग के अनुसार बिहार में सिंचाई की क्षमता जो है 102.50 लाख हेक्टेयर है बिहार राज्य सिंचाई आयोग के अनुसार, जिसमें से 53.53 लाख हेक्टेयर बृहद सिंचाई के अंतर्गत और 48.97 लाख जो है वो मध्यम सिंचाई अंतर्गत परियोजना के द्वारा सिंचाई व्यवस्था किया जा सकता है। अब हम लोग बात करते हैं, बिहार के 38 जिले हैं और 38 जिले में से 28 जिले ऐसे हैं जो हमेशा बाढ़ से प्रभावित रहते हैं और 10 जिले ऐसे हैं जो सूखे से प्रभावित रहते हैं। वैसे सिचुएशन में जो सिंचाई का हमारे पास साधन है वो नहर है, नलकूप है, तालाब है और कुआं और अन्य, ये सभी सिंचाई के साधन हैं हमारे यहाँ। जहाँ तक बात करते हैं नहरों से सिंचाई के, तो नहरों से सिंचाई 34% जितने भी सिंचाई का irrigation का व्यवस्था है उसका 34% सिंचाई नहरों से होती है। ऐसे अगर डाटा की बात करें तो कहीं कहीं ये डाटा आपको 27 से 30% मिल जाएगी और नलकूप से सिंचाई का व्यवस्था जो है वो सबसे अधिक है, ये 55% है। वहीं तालाब की बात करें तो तालाब से सिंचाई 3% है, कहीं कहीं आपको ये 11% भी लिखा हुआ दिखाई देगा। तो घबराने की बात नहीं, ये डाटा जो है ज़्यादा मायने नहीं रखता है। डाटा ये पूछा जाता है कि सबसे अधिक सिंचाई किस व्यवस्था के अंतर्गत किया जाता है।
कुएं और अन्य साधनों से सिंचाई सात परसेंट होता है। अब हम लोग बात करते हैं सिंचाई का सबसे प्रमुख साधन क्या है बिहार में, वो है नलकूप। सिंचाई के साधन के अनुसार नहर द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस क्षेत्र में होता है? तो नहर द्वारा सबसे अधिक सिंचाई भोजपुर, औरंगाबाद और पश्चिम चंपारण जिले में होता है। नहरों से सबसे अधिक सिंचाई भोजपुर, औरंगाबाद और पश्चिम, ये आपको डिसेंडिंग ऑर्डर में है, सबसे अधिक फिर कम फिर कम, इसलिए इसको आप याद रखेंगे कि अगर सर्वाधिक रहेगा तो भोजपुर लगाएंगे आप लोग। नलकूप द्वारा सबसे अधिक सिंचाई समस्तीपुर, सीतामढ़ी और बेगूसराय में होती है। नलकूप द्वारा सबसे अधिक सिंचाई समस्तीपुर, सीतामढ़ी, बेगूसराय में होती है। वहीं अगर तालाब की बात करें तो तालाब द्वारा सर्वाधिक सिंचाई मधुबनी, वैशाली और दरभंगा के क्षेत्र में होता है। कुआं द्वारा सबसे अधिक सिंचाई दरभंगा और मधुबनी में होता है। तो ये था सर्वाधिक सिंचाई। ये आ, ये जो डाटा है ये काफ़ी महत्वपूर्ण डाटा है, ये प्रश्न आते हैं इसलिए इसे आप लोग याद कर लेंगे। अगला है कि बिहार में विद्युत चालित, यहाँ चाकित लिखा गया है, ये चालित होगा, तो विद्युत चालित पंप का सबसे पहला प्रयोग जो है 1945-46 में किया गया था। कहाँ में? डेहरी, सासाराम के क्षेत्र में है डेहरी, वहीं पे इसका सबसे पहला पंप चालित जो है विद्युत चालित पंप का प्रयोग किया गया था डेहरी के सासाराम में, सॉरी सासाराम के डेहरी के क्षेत्र में। ठीक है, नहरों द्वारा सिंचाई तिहत्तर प्रतिशत दक्षिण बिहार जो है वो नहरों द्वारा सिंचाई होता है, और शेष जो उत्तरी बिहार की बात करें तो उत्तरी बिहार का क्षेत्रफल जो है उस वहाँ नहरों द्वारा सिंचाई बहुत कम हो पाती है। लगभग आपको 24 प्रतिशत सिंचाई व्यवस्था जो है वो नहरों द्वारा हो पाती है उत्तरी बिहार में, लेकिन दक्षिणी बिहार में तिहत्तर प्रतिशत सिंचाई नहरों के द्वारा हो पाती है। अब बात करते हैं प्रमुख नहरें की, तो सबसे पहली नहर जो है वो सोन नदी पर बना हुआ है। सोन नदी पर दो नहर है, पूर्वी सोन नहर और पश्चिमी सोन नहर। पूर्वी सोन नहर से पटना, गया, भोजपुर और औरंगाबाद में सिंचाई व्यवस्था होता है। वहीं पश्चिमी सोन नहर से भोजपुर, रोहतास और बक्सर में सिंचाई व्यवस्था होता है। अगर हम लोग बात करते हैं गंडक नदी पर, तो गंडक नदी पर त्रिवेणी और सारण नहर बनाया गया है। तो त्रिवेणी नहर जो है वो गंडक नदी पर बनाया गया है। इसके अंतर्गत पूर्वी और पश्चिमी चंपारण में सिंचाई व्यवस्था होता है। वहीं कमला नहर कमला नदी पर बनाया गया है, ये दरभंगा और मधुबनी में इससे सिंचाई व्यवस्था होता है। अब हम लोग बात करते हैं पूर्वी कोसी नहर पर, तो कोसी नहर पर भी दो तरफ से नहर बना हुआ है, पूर्वी छोर से और पश्चिमी छोर से। तो पूर्वी कोसी नहर से पूर्णिया और सहरसा के क्षेत्र में सिंचाई होता है, वहीं पश्चिमी कोसी से दरभंगा के क्षेत्र में सिंचाई व्यवस्था होता है। तिरहुत नहर की बात करें तो ये भी गंडक नदी पर ही बनाया गया है। तो त्रिवेणी नहर, तिरहुत नहर और सारण नहर, ये तीन नहर जो है वो गंडक नदी पर बनाया गया है। याद रखेंगे, तिरहुत, त्रिवेणी और सारण, ये तीनों नहर गंडक नदी पर बनाया गया। तो तिरहुत नहर से पश्चिम चंपारण, पूर्वी चंपारण के साथ साथ मुजफ्फरपुर और वैशाली के क्षेत्र में भी इससे सिंचाई व्यवस्था होता है। वहीं सारण नहर की बात करें तो सारण नहर से सारण, सिवान और गोपालगंज में सिंचाई की व्यवस्था होता है। तेयूर नहर एक छोटी सी नहर है, ये तेयूर नदी पर बनाया गया है, इसमें चंपारण में ही सिंचाई व्यवस्था होता है, मतलब पूर्वी चंपारण और पश्चिमी चंपारण में। ढाका नहर ये ललवकिया नदी है, एक छोटी सी नदी है और इससे भी चंपारण में ही सिंचाई व्यवस्था होता है। जहाँ तक सकरी नदी की बात करें तो सकरी नाम से ही स्पष्ट है कि एक साकरा नहर टाइप का नदी है और इससे मुंगेर, गया और पटना में सिंचाई व्यवस्था होता है। बदुआ जलाशय भागलपुर में है, याद रखेंगे, प्रश्न आया है बदुआ जलाशय कहाँ है? भागलपुर में है, यहाँ भागलपुर में इससे सिंचाई व्यवस्था होती है। वहीं चांदन जलाशय जो है ये भी भागलपुर में है, ये सिंचाई व्यवस्था के काम आती है। बदुआ जलाशय और चांदन जलाशय दोनों कहाँ है? भागलपुर के क्षेत्र में है। अब हम लोग बात करते हैं बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना की। तो बिहार में बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना की अगर बात करें तो तीन है, जिसका आगे हम लोग चर्चा करेंगे। लेकिन सबसे पहले ये जान लेते हैं कि बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना होता क्या है। तो नाम से ही स्पष्ट है, बहुउद्देशीय, ठीक है, जिसका उद्देश्य बहुत सारा हो, तो एक साथ कई उद्देश्यों को साधा जाता है, जैसे बिजली उत्पादन, सिंचाई, जल संरक्षण, बाढ़ और सूखा से बचाव। ये सभी कार्यों को जब एक साथ साधा जाता है तो इसे हम लोग बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के नाम से जानते हैं। तो भारत में पहली बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण तत्कालीन बिहार, मतलब झारखंड जिस समय सम्मिलित था, उसमें किया गया था, दामोदर नदी पर दामोदर घाटी निगम के रूप में, ठीक है। इसकी स्थापना 1948 में हुआ था और ये दामोदर नदी घाटी निगम जो है ये अमेरिका के टेनेसी घाटी निगम के तर्ज पर इसको तैयार किया गया था। अमेरिका के टेनेसी घाटी निगम के तर्ज पर तैयार किया गया था। बिहार में पहला जल विद्युत संयंत्र जो है वो कहाँ कब लगा था? उन्नीस सौ तिरपन में तिलैया में लगा था, वर्तमान में यह झारखंड में है, ठीक है, तिलैया में लगाया गया था बिहार का पहला जल विद्युत संयंत्र। ये वर्तमान में कहाँ है? झारखंड में है। अब हम लोग बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना की बात करें तो बिहार में तीन बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाएं हैं। पहला है कोसी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, दूसरा है गंडक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना और तीसरा है सोन बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। अब इन तीनों परियोजनाओं के बारे में हम लोग विस्तार से जानेंगे। तो सबसे पहला है कोसी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में किया गया था और ये बनकर तैयार हुआ था उन्नीस सौ पैंसठ में। कोसी बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में और बनकर तैयार हुआ उन्नीस सौ पैंसठ में। कोसी परियोजना नेपाल और भारत की संयुक्त परियोजना है जो बिहार सरकार के अधीनस्थ है, ठीक है। कोसी परियोजना जो है वो नेपाल और भारत की संयुक्त परियोजना है। कभी-कभी पूछा जाता है तो भारत की जगह पे बिहार कर दिया जाता है, बिहार और नेपाल की संयुक्त परियोजना। तो हम लोग आगे पढ़ेंगे कि बिहार और नेपाल की संयुक्त परियोजना में कोसी परियोजना भी है और गंडक परियोजना भी है।
तो नेपाल और भारत की संयुक्त परियोजना कोसी परियोजना है और ये बिहार सरकार के अधीनस्थ है। इसका संचालन वगैरह सब बिहार सरकार करती है। कोसी परियोजना में क्या किया गया है कि हनुमान नगर में एक अवरोधक बांध बनाया गया है और हनुमान नगर जलाशय का निर्माण भी किया गया है। ये हनुमान नगर जो है वो कहाँ स्थित है? नेपाल में स्थित है। तो नेपाल में जलाशय का निर्माण हुआ है हनुमान नगर अवरोधक बांध के द्वारा। कोसी तटबंध भी बनाया गया है इसी पर। तो इस पर दो तटबंध बनाया गया, एक हनुमान नगर अवरोधक बांध और दूसरा कोसी तटबंध। कोसी तटबंध के दोनों ओर से 240 किलोमीटर लंबे तटबंध है ये। कोसी तटबंध जो है वो 240 किलोमीटर लंबे तटबंध का निर्माण किया गया है। पश्चिमी तटबंध से शारदा, पश्चिमी तटबंध जो है वो शारदा मतलब नेपाल में पड़ता है, शारदा से में है और शारदा से लेकर के बिहार के आमता तक ये लंबा है, ठीक है, पश्चिमी तटबंध। वहीं अगर पूर्वी तटबंध की बात करें तो पूर्वी तटबंध जो है वो नेपाल के भीमनगर से लेके बिहार के बनगांव तक स्थित है, ठीक है, बिहार के बनगांव तक स्थित है। पुरानी धाराओं को, धाराओं के जल को मोड़ने के लिए इसमें जलमोड़ बांध का भी निर्माण किया गया है। जैसा कि आप लोग को मालूम है कि कोसी को, कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है और कोसी नदी नदी जो है वो भारत की ऐसी नदी है जो सर्वाधिक रास्ते बदलती है, ठीक है, सर्वाधिक रास्ते बदलती है। तो इसके बहुत सारे रास्ते होने के कारण इनके जल को मोड़ने के लिए एक जलमोड़ बांध भी बनाया गया है कोसी नदी पर, ठीक है। अब पूर्वी कोसी नहर की बात करें तो हनुमान नगर जलाशय से ये बाएं किनारे से निकलती है। जैसा कि आप लोग को मालूम है कि हनुमान नगर किनारे से दो तटबंध बनाया गया है और एक तटबंध जो है वो पूर्वी किनारे से और एक तटबंध पश्चिमी किनारे से बनाया गया है। तो हनुमान नगर जलाशय के बाएं से निकलती है ये पूर्वी कोसी नहर और इस पूर्वी कोसी नहर से पूर्णिया, कटिहार, अररिया, सहरसा, सुपौल, मधेपुरा को लाभ मिलता है, मतलब यहाँ सिंचाई व्यवस्था होता है। पूर्वी कोसी नगर पर कटैया के निकट 20 मेगावाट क्षमता की जल विद्युत गृह का भी निर्माण किया गया है। पूर्वी कोसी नहर पर कटैया के पास 20 मेगावाट क्षमता का जल विद्युत गृह का निर्माण किया गया है, जिससे प्राप्त बिजली का आधा बिहार और आधा नेपाल को मिलता है। जितना इस बिजली उत्पादन होती है बिहार 20 मेगावाट का, तो उसमें से 10 मेगावाट का यूज बिहार करता है और 10 मेगावाट का यूज नेपाल करता है, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं पश्चिमी कोसी नहर की। तो पश्चिमी कोसी नहर का निर्माण दूसरे चरण में हुआ है, ठीक है, इसका निर्माण दूसरे चरण में हुआ है और पश्चिमी कोसी नहर से मधुबनी और दरभंगा जिले में सिंचाई व्यवस्था होता है, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं गंडक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, काफी महत्वपूर्ण है। गंडक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना जो है वो बिहार, उत्तर प्रदेश और नेपाल की संयुक्त परियोजना है। भारत और नेपाल की भी संयुक्त परियोजना इसे कह सकते हैं, लेकिन अगर राज्यों की बात करें तो बिहार, उत्तर प्रदेश और नेपाल तीनों की एक संयुक्त परियोजना है, क्योंकि इस गंडक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना से तीनों को लाभ मिलता है, बिहार, उत्तर प्रदेश और नेपाल को लाभ मिलता है। इस परियोजना में गंडक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना से उत्तर पश्चिम बिहार, उत्तर पूर्वी उत्तर प्रदेश और नेपाल के तराई क्षेत्र को लाभ मिलता है। ठीक है, उत्तर पश्चिम बिहार, उत्तर पूर्वी उत्तर प्रदेश और नेपाल के तराई क्षेत्र को लाभ मिलता है। इस परियोजना के अंतर्गत पश्चिम चंपारण में सोमेश्वर पहाड़ी, जो बिहार की सबसे ऊंची पहाड़ी है, ठीक है, सोमेश्वर पहाड़ी के स्थित पहाड़ी के निकट स्थित है वाल्मीकि नगर। और वाल्मीकि नगर आप लोग अच्छी तरह जानते होंगे, भारत सॉरी बिहार का एकमात्र नेशनल रिजर्व है। ठीक है, तो ये वन्य जीव अभ्यारण्य है जिसमें शेरों की संख्या, शेर पाए जाते हैं, बाघ पाए जाते हैं और सारे जानवर भी पाए जाते हैं। तो वाल्मीकि नगर में 743 मीटर लंबे बांध और नेपाल की सीमा में वाल्मीकि नगर जलाशय का निर्माण किया गया है। ठीक है, स्पष्ट हो गया। स्पष्ट यह है कि पश्चिम चंपारण में सोमेश्वर पहाड़ी के निकट, ठीक है, ठीक नेपाल और बिहार के बॉर्डर पर एक वाल्मीकि नगर जगह है जहां पे 743 मीटर लंबे बांध का प्रयोग करके निर्माण किया गया है और वहीं पे एक जलाशय का निर्माण किया गया है नेपाल की तरफ से, वाल्मीकि नगर जलाशय इसको कहते हैं। और इस जलाशय से चार नहर निकलती है। ठीक है, इस जलाशय से कितनी नहर निकलती है? चार नहर निकलती है। तो सबसे पहला नहर है मुख्य पश्चिमी नहर, या कहीं कहीं पश्चिमी मुख्य नहर भी लिखा हुआ रहता है। तो ये मुख्य पश्चिमी नहर जो 200 किलोमीटर लंबी है, इससे नेपाल, यूपी, नेपाल के तराई क्षेत्र और यूपी के देवरिया, महाराजगंज और गोरखपुर को और बिहार के गोपालगंज, सीवान, सारण को पानी मिलता है, उसके सिंचाई व्यवस्था होता है। ठीक है, तो मुख्य पश्चिमी नहर से किसका सिंचाई व्यवस्था होता है? उत्तर प्रदेश, बिहार के गोपालगंज, सिवान, सारण को और नेपाल के तराई क्षेत्र को। बिहार में इसे सारण नहर के नाम से जानते हैं। ठीक है, मुख्य उत्तर पश्चिम नहर को बिहार में सारण नहर के नाम से जाना जाता है। सारण में ये सारण नहर के नाम से जाना जाता है। अब मुख्य पूर्वी नहर की बात करें तो मुख्य पूर्वी नहर को हम लोग बिहार में किस नाम से जाना जाता है? तो मुख्य पूर्वी नहर को बिहार में तिरहुत नहर के नाम से जाना जाता है। ठीक है, बिहार में इसे तिरहुत नहर कहते हैं, याद रखेंगे, ये काफी महत्वपूर्ण है। मुख्य पश्चिमी नहर को सारण नहर, जिससे गोपालगंज, सीवान, सारण को लाभ मिलता है, साथ ही उत्तर प्रदेश के देवरिया, महाराज महाराजगंज, गोरखपुर को लाभ मिलता है। अब मुख्य पूर्वी नहर तिरहुत नहर है। ठीक है, दो सौ तिरानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है। कितना लंबाई है? दो सौ तिरानवे किलोमीटर लंबाई है। और इसको वैसा चंपारण मतलब पूर्वी चंपारण, पश्चिमी चंपारण, वैशाली और मुजफ्फरपुर को सिंचाई व्यवस्था इससे प्राप्त होता है, सिंचाई के लिए पानी प्राप्त हो पाता है। ठीक है, तिरहुत नहर से। अब इसके दो और विद्युत, इसके अलावा दो और नहर इस पर बनाया गया है, पूर्वी नेपाल नहर और पश्चिमी नेपाल नहर, जिससे नेपाल के तराई क्षेत्र के अलावा नेपाल के जो निचली क्षेत्र है उसमें सिंचाई व्यवस्था किया जाता है। इस गंडक बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना पर दो विद्युत केंद्र, जल विद्युत केंद्र की स्थापना किया गया है। एक पश्चिमी मुख्य नहर पर, मतलब सारण नहर पर किया गया है सूरजपुरा में, जो नेपाल में स्थित है, जिसमें 15 मेगावाट बिजली का उत्पादन किया जाता है। दूसरी पूर्वी नहर पर वाल्मीकि नगर के निकट बिहार में इसकी स्थापना किया गया है 15 मेगावाट का। ठीक है, तो दोनों नहरों पर क्या किया गया है, जल जल विद्युत केंद्र की स्थापना किया गया है जो 15 मेगावाट उत्पादन करता है। अब हम लोग बात करते हैं सोन बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। ठीक है, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना भी कह सकते हैं तत्कालीन वर्तमान बिहार में। तो बिहार की पहली सिंचाई परियोजना जो है इसी नदी पर बना था, याद रखेंगे बिहार की पहली सिंचाई व्यवस्था, ठीक है, किस नदी पर बना था? ये सोन नदी पर बना था। ये ब्रिटिश काल में ही बना था, 1874 में डेहरी के निकट बांध बना करके इसका निर्माण किया गया था और 1968 में इसे बहुउद्देशीय परियोजना में बदल गया, बदल दिया गया। ठीक है, 1968 में सोन नदी पर जो सिंचाई व्यवस्था बनाया गया था, सिंचाई के लिए जो परियोजनाएं चल रही थी, उसे बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना में बदल दिया गया। सबसे पहले ब्रिटिश सरकार ने 1874 में डेहरी में बांध का निर्माण कर पूर्वी और पश्चिम दिशा में दो नहर का निर्माण किया था। ठीक है, पश्चिम सोन नहर और पूर्वी सोन नहर होगा। ठीक है, तो पश्चिमी सोन नहर से भोजपुर, बक्सर, रोहतास, कैमूर जिले को मिलता है सिंचाई व्यवस्था। तो पूर्वी सोन नहर से औरंगाबाद, गया, जहानाबाद और पटना को जल मिलता है सिंचाई के लिए। ठीक है, अब हम लोग बात कर लेते हैं जल विद्युत परियोजना की। तो इस पर भी दो जल विद्युत परियोजना की स्थापना किया गया है। डेहरी के निकट 6.6 मेगावाट का जल विद्युत गृह बनाया गया है। वहीं वारुण के निकट 3.3 मेगावाट बिजली उत्पादन करने की क्षमता वाला विद्युत गृह का निर्माण किया गया है। सोन बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के अंतर्गत जो है बहुत सारी परियोजनाएं भी आती है, जैसे दुर्गावती जलाशय। दुर्गावती जलाशय नदी का कुद, कुदरा के निकट बांध बनाया गया है दुर्गावती नदी पर, और कैमूर और रोहतास को सूखा सूखाग्रस्त क्षेत्र की सिंचाई व्यवस्था इससे मिलती है। इसके अलावा और सारी परियोजनाएं हैं, जैसे क्यूल जलाशय परियोजना, ये क्यूल नदी पर बनाई गई है, गहरी गांव के निकट इस पर बांध बनाया गया है क्यूल नदी पर, क्यूल जलाशय परियोजना। और ये लखीसराय मुंगेर को सूखाग्रस्त क्षेत्र को सिंचाई उपलब्ध कराता है। दुर्गावती कुदरा के निकट बांध बनाया गया है, ठीक है, दुर्गावती नदी पर, जिससे कैमूर और रोहतास को सिंचाई व्यवस्था का लाभ मिलता है। वहीं क्यूल जलाशय परियोजना से क्यूल नदी के गहरी गांव में बांध बनाया गया है और लखीसराय मुंगेर को पानी मिलता है। तो दोस्तों ये था आज का सिंचाई व्यवस्था, बिहार में सिंचाई व्यवस्था और बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। हमें पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए, और साथ ही अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए।